तीन वैक्सीन्स इस समय भारत में कुछ थोड़ा आगे बढ़ सकी हैं। और तीन और वैक्सीन्स हैं जो प्रिक्लिनिकल स्टेज में हैंगी। जो तीन जो आगे बढ़ चुकी हैं। उसमें सिरम इंस्टिटूट वाली वैक्सीन है, जो फेस 2, B और 3 की स्टेज में चली गई है शुरू हो गई है और जिसमें 1700 मरीजों को स्टडी किया जाएगा और दूसरी भारत बायो टेक की वैक्सीन है जो फेस 1 की स्टडी में 375 मरीज को कम्प्लीट कर चुकी और सेकंड फेस शुरू करेगी और तीसरी जाइडस कैडिला की है जिसमें कोई फेस 1 की कम्प्लीट होई है उनकी कोई 45 या 50 मरीज की और सेकंड फेस उनकी शुरू होने वाली है तो यह पोजिशन है और शुरू होने इसमें फेस में आप लोगो को यह समझना जरूरी है कि पहले एक डोस वैक्सीन की मिलती है क्योंकि यह हमेशा 2 डोस आप लुदी है तो पहले एक डोस मिलेगी उसके चौदा दिन या 28 दिन बाद दूसरी डोस मिलेगी और उसके बाद कम से कम 2 हफ़ते के बाद उनकी ऐंटी बडी रिस्पॉन से चार यांटी बडी रिस्पॉंस देखी जाती है ब्लड में की बादी या नहीं पैदा हूए सप्कrant अफ़ियाशनी ए स्ट कमुशेत सप्स 실파 इस इंद विर इसने इनंगी जैसी इंजारा जो बांडाशननी जाले। कि उनला चिए इस वेःताव जा абсолютिए अंठा टेन לवी में हम थे श्याशनाश βार क्या बांट भीठीत आपी अग्धहाफ इसे फ figकलिद अग्सेरोंग को र rely केस्टेरोंगे फिर्भ्स आजरोंगी ए मेर स्टेरोंगी कोंपन lug Tuesday अवचकश अगर्वे कार्ष ड्या फिर फॉक नहीं स्ट वेदेंगा we will have results of that available. Having said regarding antibodies, most of the serosurveys are looking at antibodies. Neutralizing antibodies, T-cell responses, etc. are not being studied in these large serosurveys. However, most of these states, wherever they are conducting serosurveys, they do send us their results and their reports and they are being compiled as well. The recovered patients and patients, their health is more than 24 lakhs. से ज़्यादा हो गई है और वो आज की तिथी में जो active cases हैं उनके 3 गुना से भी ज़्यादा है लगभग साड़े 3 गुना है 3.4 times of active cases so recovered patients that number is more than 3.4 times of the active number इसी से जुड़ा हुआ जो बिंदू है वो recovery का है और recovery rate इस समय 75 प्रतिशत से अधिक हो गया है इसकी वज़े से जो active case हैं वो cool cases के मात्र 22 प्रतिशत रह गए है